नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में एक दिसंबर का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS बन सकता है उसको हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में जो है आप लास्ट तक बने रहिएगा। सबसे शुरू में यहाँ पर आपको बता दें हमारा सेशन किस प्रकार से रहेगा। तो सबसे पहले आज का जो हमारा मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद MP CURRENT AFFAIRS पंच नाम से हमने जो सीरीज स्टार्ट की है उसके अंतर्गत है पाँच इंपॉर्टेंट जो मध्य प्रदेश के CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन है उनको यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद एमपी जी के स्पेशल टॉपिक के अंतर्गत हम जो है डेली एक जिला एमपी का हम डिस्कस कर रहे हैं उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और सबसे लास्ट में कल के CURRENT AFFAIRS का एक बार क्विक रिवीजन करेंगे। तो इस प्रकार से हमारा आज का पूरा के पूरा सेशन रहेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। और सबसे पहले आज जो है यहाँ पर मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS हम डिस्कस कर लेते हैं। तो आज के मध्य प्रदेश के CURRENT AFFAIRS का हमारा यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में खजुराहो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल कब से आपका आयोजित किया जाएगा या इसकी जो शुरुआत है आपकी कब से होगी। चार ऑप्शन है आपके सामने यहाँ पर। पहला है पाँच दिसंबर, दूसरा है छः दिसंबर, तीसरा है सात दिसंबर या चौथा है आठ दिसंबर। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन ए, पाँच दिसंबर से मध्य प्रदेश का जो खजुराहो है वहाँ पर खजुराहो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल आपका आयोजित किया जाएगा। तो चलिए सबसे पहले इससे जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर आपको बता देते हैं। तो खजुराहो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल आपका कब से कब तक आयोजित किया जाएगा? तो यह जो है आपका पाँच से ग्यारह दिसंबर तक आयोजित होगा। कहाँ पर आयोजित होगा? खजुराहो में। और खजुराहो आपका कहाँ पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में आपका खजुराहो स्थित है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि ये जो आपका मध्य प्रदेश के खजुराहो में खजुराहो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल आपका आयोजित किया जा रहा है, इसकी थीम क्या रहेगी? तो जैसे अभी हम सभी जानते हैं कि आज़ादी का जो अमृत, अमृत महोत्सव है वह मनाया जा रहा है, तो इसी के अवसर पर इस फिल्म फेस्टिवल की थीम आपकी देशभक्ति रखा गया है। तो इसकी जो थीम है आपकी देशभक्ति रहेगा। साथ ही ये जो आपका फिल्म फेस्टिवल आयोजित होगा इसमें देशभक्ति पर आधारित देश भर के प्रसिद्ध फिल्म निर्देशकों यानी कि जो फिल्म के डायरेक्टर होते हैं उनकी पिचहत्तर सेवेंटी फाइव फिल्मों का प्रदर्शन आपका यहाँ पर किया जाएगा। और इस बार जो खजुराहो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल आपका आयोजित किया जा रहा है यह कौन से नंबर का है? तो यह आपका सातवां संस्करण है। तो यहाँ पर जो है इससे जुड़ी आपको जानकारी बता दी कहाँ पर आयोजित होगा, खजुराहो में। खजुराहो आपका कहाँ पर स्थित है? छतरपुर में स्थित है। कब से कब तक आयोजित होगा? पाँच से लगाकर ग्यारह दिसंबर तक यह आपका आयोजित होगा। इसकी थीम क्या रखी गई है? देशभक्ति आपकी इसकी थीम रखी गई है। पिचहत्तर फिल्मों का यहाँ पर प्रदर्शन आपका किया जाएगा जो कि कहीं ना कहीं देशभक्ति पर आपके आधारित होगी। और यह जो है आपके सातवां संस्करण है। तो यह थी इससे जुड़ी जानकारी।
बात आई है यहाँ पर खजुराहो की, तो जो खजुराहो के मंदिर है उनको पश्चिमी समूह और पूर्वी समूह में आपका यहाँ पर बांटा जाता है। तो देख लेते हैं कि पश्चिमी समूह में आपके कौन कौन से मंदिर आते हैं, पूर्वी समूह में आपके कौन कौन से मंदिर आते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा कि जो खजुराहो है आपका किस जिले में स्थित है, तो आपका छतरपुर जिले में स्थित है। खजुराहो के पश्चिमी समूह की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि जो पश्चिमी समूह है उसमें लक्ष्मण मंदिर, कंदरिया महादेव मंदिर, मंतगेश्वर, लक्ष्मी, जगदम्बा, चित्रगुप्त, पार्वती तथा गणेश मंदिर और वराह व नदी के नंदी के मंडप भी आपके यहाँ पर शामिल है। तो यह जो है आपके पश्चिमी समूह में आते हैं। वही अगर आपसे पूछा जाए कि जो खजुराहो के मंदिरों को हम डिवाइड करते हैं पूर्वी समूह पश्चिम समूह, तो पूर्वी समूह में कौन कौन से मंदिर आते हैं, तो ध्यान रखिएगा ब्रह्मा के मंदिर, वामन के मंदिर, जवारी व हनुमान के मंदिर, साथ ही जैन मंदिरों में आदिनाथ, पार्श्वनाथ, आदिनाथ घंटाई मंदिर जो है आपके शामिल है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि मध्य प्रदेश का प्रथम इस प्रथम पर्यटक स्थल जिसे कि यूनेस्को के द्वारा धरोहर स्थल में आपका शामिल किया गया, विश्व धरोहर स्थल में आपका शामिल किया गया, तो राइट आंसर बनता है आपका खजुराहो। कब शामिल किया गया? 1986 में आपका शामिल होता है। उसके अलावा 1989 में आपका सांची को शामिल किया जाता है, 2003 में आपका भीमबेटका यहाँ पर शामिल होता है। तो यह थी इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश को आत्मनिर्भर बनाने की सुनियोजित नीति के तहत एमएसएमई विभाग ने किसके साथ आपका एमओयू यहाँ पर साइन किया है? चार ऑप्शन है, वालमार्ट, फ्लिपकार्ट, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो राइट आंसर इसका निकल कर आता है वह है ऑप्शन सी, यानी कि ए और बी दोनों, यानी कि वालमार्ट और फ्लिपकार्ट, इन दोनों के साथ जो मध्य प्रदेश का एमएसएमई विभाग है उसने जो है एक एमओयू यानी कि एक समझौता आपका इन दोनों के साथ किया है। तो क्या है यह समझौता, किस उद्देश्य से किया गया, आइए देख लेते हैं इससे जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी। तो मध्य प्रदेश को आत्मनिर्भर बनाने की जो सुनियोजित नीति है उसी के तहत मंगलवार को एमएसएमई विभाग ने मध्य प्रदेश के 14 लाख से अधिक नव उद्यमियों के उत्पादों को अंतर्राष्ट्रीय गुणवत्ता का बनाने और प्रतिस्पर्धा तथा मार्केटिंग चेन बनाने के लिए वालमार्ट और फ्लिपकार्ट के साथ एक एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। तो आप सभी जानते हैं कि जो यह जो है आपके Online प्लेटफॉर्म है फ्लिपकार्ट और वालमार्ट है, और इनके साथ समझौता किया गया है ताकि जो मध्य प्रदेश के 14 लाख अधिक नव उद्यमी यानी कि नए नए जिन्होंने उद्योग स्थापित किए हैं वह जो है कुछ नवाचार कर रहे हैं और कुछ जो है आपके नए उद्यमी यहाँ पर आ रहे हैं, तो उनके द्वारा जो आपके यहाँ पर उत्पाद निर्मित किए जाएंगे, जो उत्पाद उनके द्वारा बनाए जाएंगे, तो उनको अंतर्राष्ट्रीय गुणवत्ता का बनाने के लिए साथ ही जो है यहाँ पर उनकी मार्केटिंग चेन बन सके उसके लिए जो है एमएसएमई विभाग ने वालमार्ट और फ्लिपकार्ट के साथ आपका समझौता किया है। तो सही कहीं ना कहीं क्वेश्चन आ सकता है कि एमएसएमई विभाग ने हाल ही में जो है नव उद्यमियों को बढ़ावा देने के लिए, उनके उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए किन दो ई कॉमर्स कंपनी के साथ एमओयू आपका किया है। तो राइट आंसर बनेगा आपका वालमार्ट और फ्लिपकार्ट के साथ इन्होंने एमओयू यहाँ पर किया है। तो जो वर्तमान में हमारे मध्य प्रदेश के सूक्ष्म लघु एवं उद्यम मंत्री यानी कि एमएसएमई मंत्री, जिनका नाम है आपका ओम प्रकाश सकलेचा, इनकी उपस्थिति में एक यह जो एमओयू है आपका यहाँ पर साइन हुआ है। तो ध्यान रखिएगा, ये जो एमओयू है विभाग के सचिव यानी कि जो आपका यहाँ पर एमएसएमई विभाग है, इनके सचिव श्री पी नरहरि और वालमार्ट के डायरेक्टर श्री जोसेफ जूलियन के बीच एक एमओयू पर हस्ताक्षर तथा आदान प्रदान हुआ है। यानी कि समझौते पर इन्होंने हस्ताक्षर किए, फिर आपके यहाँ पर आदान प्रदान किए, जैसा कि हर एक एमओयू में आपका होता है। तो हमारे लिए इतना महत्वपूर्ण बनता है किसके साथ एमएसएमई विभाग ने यहाँ पर समझौता किया है, वालमार्ट और फ्लिपकार्ट के साथ यहाँ पर समझौता किया है। एमएसएमई मंत्री कौन है वर्तमान में मध्य प्रदेश के, उनका नाम है आपका ओम प्रकाश सकलेचा। तो यह दो से तीन महत्वपूर्ण बातें आपको यहाँ पर याद रखनी है। देखिए, अगर आप मेंस की राइटिंग करते हैं, एमपीपीएससी का अगर मेंस की राइटिंग करते हैं, तो अगर वहाँ पर अगर क्वेश्चन आता है कि मध्य प्रदेश में स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा किस प्रकार के कदम उठाए गए या सरकार के द्वारा जो है क्या-क्या किया गया, तो इस प्रकार अगर आप यह वहां पर लिख सकते हैं तो यह जो आपका आंसर है बहुत अच्छा होगा, क्योंकि यह जो करंट केस से संबंधित है और कहीं ना कहीं यहाँ पर जो नव उद्यमी यानी कि जो स्वरोजगार देते हैं या स्वरोजगार है या दूसरों को रोजगार यहाँ पर प्रदान करते हैं, उनके लिए उनको जो है उनको भी जो है इसके अंतर्गत आपका शामिल किया गया है। तो इस समझौते के बारे में, इस एमओयू के बारे में आप वहाँ पर लिख सकते हैं। तो इस प्रकार आपको कनेक्ट करके भी इसको चलते रहना है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश की किस जिले की सौम्या तिवारी का चयन अंडर 19 चैलेंजर ट्रॉफी के लिए आपका हुआ है। चार ऑप्शन है, इंदौर, भोपाल, शिवपुरी या रतलाम। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है ऑप्शन बी भोपाल। तो जो भोपाल की सौम्या तिवारी है इनका चयन अंडर 19 चैलेंजर ट्रॉफी के लिए आपका हुआ है। तो ऑप्शन है बी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। भोपाल जिले की सौम्या तिवारी का चयन अंडर 19 चैलेंजर ट्रॉफी में आपका हुआ है। यह जो चैलेंजर ट्रॉफी है 4 से 9 दिसंबर तक विजयवाड़ा, जो कि आपका आंध्र प्रदेश के अंतर्गत आता है, वहां पर आपके आयोजित की जाएगी। तो इतना क्वेश्चन बनता है अंडर 19 चैलेंजर ट्रॉफी के लिए मध्य प्रदेश की किस खिलाड़ी का चयन हुआ है, सौम्या तिवारी का क्या चयन हुआ है, इनका संबंध किस खेल से है, यह आपकी क्रिकेट से संबंधित है, किस जिले से बिलोंग करती है, भोपाल जिले से आपकी बिलोंग करती है। और यह जो चैलेंजर ट्रॉफी है आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में आपकी 4 से 9 दिसंबर तक आयोजित की जाएगी। तो यह थी इस क्वेश्चन से जुड़ी जानकारी। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर आपको बता देते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश की जो क्रिकेट अकादमी है आपके कहाँ पर स्थित है, शिवपुरी जिले में स्थित है, और इसकी स्थापना आपकी कब की जाती है, वर्ष 2013 में आपकी इसकी स्थापना होती है।
वहीं मध्य प्रदेश का क्रिकेट का, का जो पहला क्लब है जिसका नाम है आपका पारसी क्रिकेट क्लब, यह भी आपका कहाँ पर स्थित है? यह जो है आपका इंदौर में स्थित है। और इसकी स्थापना कब होती है? 1890 में जो है इसकी स्थापना आपकी की जाती है। वहीं भारत में जो क्रिकेट की सबसे बड़ी संस्था है जिसका नाम है बीसीसीआई, इसका मुख्यालय आपका कहाँ पर है? मुंबई में है। इसकी स्थापना आपकी 1928 में होती है और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? सौरव गांगुली इसके वर्तमान में अध्यक्ष है। आईसीसी की बात करें, इसका जो मुख्यालय है दुबई में इसका मुख्यालय है। स्थापना इसकी 1909 में आपकी इसकी स्थापना होती है, 1909 में इसकी स्थापना आपकी होती है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में इसके प्रमुख कौन है तो ग्रेग बर्कल है, जिनका संबंध आपका न्यूजीलैंड से है, वर्तमान में इसके आपके प्रमुख है। साथ ही अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश के किस क्रिकेट स्टेडियम में जो है विश्व का पहला दोहरा शतक लगा था, तो वह लगा था आपका रूप सिंह क्रिकेट स्टेडियम में। रूप सिंह क्रिकेट स्टेडियम जो कि आपका ग्वालियर में स्थित है, यहाँ पर दुनिया का पहला दोहरा शतक लगा था। किसने लगाया था? सचिन तेंदुलकर ने लगाया था। किस वर्ष में लगाया था? 2010 में लगाया था। किस टीम के खिलाफ लगाया था? दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ आपका लगाया था। तो यह थी इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। MP करंट पंच के नाम से जो हमने सीरीज स्टार्ट की है उसके अंतर्गत पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है कि भारत सरकार द्वारा आयोजित तो तुरतुक फेस्टिवल में मध्य प्रदेश से किस शिल्पकार ने अपनी कला का प्रदर्शन किया? तो इनका नाम है मोहम्मद बिलाल खत्री, जिन्हें कि 2018 का जो राष्ट्रीय पुरस्कार है वह भी आपका दिया गया था। तो इन्होंने जो तुरतुक फेस्टिवल है उसमें जो है मध्य प्रदेश की ओर से इन्होंने अपनी कला का प्रदर्शन किया था। और मध्य प्रदेश के किस जिले से बिलोंग करते हैं? तो मध्य प्रदेश के धार जिले से ये आपके बिलोंग करते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आपका यहाँ पर बनेगा कि मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में पैदा होने वाले किस चावल को जीआई टैग मिला है? तो राइट आंसर बनता है चिन्नौर चावल, जो कि आपकी बालाघाट में उत्पादन होता है, बालाघाट में जो है यह पैदा होती है। इसको जो है आपका जो जो है यहाँ पर जीआई टैग यानी कि आपका भौगोलिक संकेतक संकेत जो है इसको आपका यहाँ पर प्रदान किया गया। तो चिन्नौर चावल है आपकी बालाघाट जिले से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश का कौन सा शहर पहला IT hub बनेगा? तो राइट आंसर बनता है आपका इंदौर शहर। अगला क्वेश्चन बनेगा मध्य प्रदेश का पहला पुलिस म्यूजियम किस जिले में बनाया जाएगा? तो यह जो है मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में आपका बनाया जाएगा। अगला क्वेश्चन बनेगा खेल एवं युवा कल्याण मंत्री वर्तमान में जो है जिनका नाम है श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया, इन्होंने मध्य प्रदेश के किस जिले को खेलों के क्षेत्र में बड़ा केंद्र बनाने की घोषणा की है? तो राइट आंसर बनता है उज्जैन को जो है इन्होंने बड़ा क्षेत्र या खेलों के क्षेत्र में बड़ा केंद्र बनाने की हाल ही में घोषणा इनके द्वारा की गई है। तो यह पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपको याद रखने हैं। अगला यहाँ स्पेशल टॉपिक के अंतर्गत आज जिस जिले के बारे में हम डिस्कस करेंगे वह है हमारा उज्जैन, जो कि आपका धार्मिक महत्व भी रखता है, ऐतिहासिक महत्व भी रखता है। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले उज्जैन को यहाँ पर आप मैप में देख लेते हैं ताकि इसकी लोकेशन आपको क्लियर हो जाए।
तो जैसा कि यहाँ पर जो है आप मैप में देख सकते हैं, यह जो है आपका उज्जैन जिला है। इसकी सीमा जो है रतलाम, आगर मालवा, शाजापुर, देवास, इंदौर, धार और रतलाम के साथ जो है ये आपका साझा करता है। तो इन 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 जिलों के साथ जो है ये अपनी सीमा साझा करता है। चलिए यहाँ पर जो है उज्जैन जिले से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पर बता देते हैं। तो यह जो है महाकाल की नगरी के नाम से भी जो है आपका प्रसिद्ध है, धार्मिक नगरी के रूप में आपका विश्व प्रसिद्ध है। यहाँ पर दक्षिण मुखी ज्योतिर्लिंग महाकालेश्वर मंदिर भी आपका स्थित है। यहीं पर हर बारह वर्ष में आपका सिंहस्थ का जो है मेला भी लगता है, जिसे कुंभ के मेले के नाम से भी आपका जाना जाता है। और किस नदी के तट पर लगता है तो शिप्रा नदी के तट पर लगता है। शिप्रा नदी को मालवा की गंगा कहा जाता है, मोक्षदायिनी नदी भी इसको आपका कहा जाता है। इसका जो उद्गम है आपका इंदौर के काकड़ी बर्री से जो है इसका आपका उद्गम होता है। इसकी कुल लंबाई की बात करें तो एक सौ पंचानवे किलोमीटर जो है आपकी इसकी कुल लंबाई है। अगला क्वेश्चन या अगला जो है उज्जैन का प्राचीन नाम जो है आपका अवंती था और जो है इसको अवंतिका के नाम से भी जाना जाता है। जो आपके 16 महाजनपद हुए थे उनमें से एक महाजनपद आपका अवंतिका यानी कि उज्जैनी हुआ करता था। यहीं पर एक जगह है जिसका नाम है नागदा। यहाँ पर कृत्रिम रेशे का कारखाना भी आपका है। यहीं पर एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र भी आपका स्थापित किया गया। संस्कृत शिक्षा के प्रसार के लिए 2008 में यहाँ पर महर्षि पाणिनि विश्वविद्यालय की भी जो है आपकी स्थापना यहाँ पर की गई थी। वहीं यहाँ पर भर्तृहरि की गुफा है, संदीपनी आश्रम जो है बड़े गणेश, काल भैरव मंदिर, मंगलनाथ मंदिर, वेश्या टेकरी और हरसिद्धि प्रसिद्ध प्रसिद्ध भी जो है हरसिद्धि का मंदिर भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। साथ ही इसको राजा विक्रमादित्य ने अपनी राजधानी भी बनाया था। तो यह थी उज्जैन जिले से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जो कि आपको याद रखनी है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। कल के CURRENT AFFAIRS का यहाँ पर एक बार हम रिवीजन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन था कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा open air drive in theatre Madhya Pradesh के किस शहर में शुरू होने जा रहा है? तो राइट आंसर बनता है इंदौर जिले में। क्या है यह open air drive in theatre? इसके अंतर्गत हम जो है कार में बैठे बैठे मूवी जो है देख सकते हैं। तो यह कहाँ पर बनेगा? तो जो आपका राऊ बाईपास है वहाँ पर छः एकड़ जमीन पर जो है आपका बनाया जा रहा है और मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा open air drive in theatre आपका है। अगला क्वेश्चन देखा था, मध्य प्रदेश शूटिंग अकादमी के किस खिलाड़ी ने चौसठवीं राष्ट्रीय राइफल शूटिंग चैंपियनशिप 2021 में शानदार प्रदर्शन करते हुए प्रदेश को स्वर्ण पदक आपका जिला है, दिलाया है? तो राइट आंसर बनता है ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर। ऑप्शन है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। तो इनके द्वारा ये जो प्रतियोगिता आपकी आयोजित की जा रही है भोपाल में, इसमें इन्होंने मध्य प्रदेश को गोल्ड मेडल आपका जिताया है, दिलाया है। इसके अलावा इन्होंने यहाँ पर कांस्य पदक भी जीता है। जो अवि-, अविनाश यादव है, इन्होंने भी जो है यहाँ पर रजत पदक मध्य प्रदेश को दिलाया है। अगला क्वेश्चन था कि राज्यपाल श्री मंगूभाई पटेल ने प्रोफेसर श्री भरत मिश्रा को मध्य प्रदेश के किस विश्वविद्यालय में किस विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया है? तो राइट आंसर बनता है महात्मा गांधी चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय जो कि आपका सतना में स्थित है, इसका हाल ही में जो है आपका कुलपति नियुक्त किया है। तो ऑप्शन है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन हमने देखा था, मध्य प्रदेश के किस जिले में दो दिवसीय महाबोधि महोत्सव का आपका शुभारंभ किया गया? राइट आंसर बनता है रायसेन जिले में। ऑप्शन है जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। और ये जो है आपका कब से कब तक आयोजित हुआ था? तो 27-28 नवंबर को इसको आपका आयोजित किया गया था। इसका शुभारंभ किसने किया? तो जो मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री है प्रभुराम चौधरी जी, उनके द्वारा इसका शुभारंभ किया गया था। और वर्ष उन्नीस सौ बावन से जो है इसकी शुरुआत आपकी हुई है, तब से जो है प्रतिवर्ष ये आपका आयोजित किया जाता है। कल का क्वेश्चन जो कि आपसे पूछा था, जिसका जवाब आपको हमें कमेंट करके बताना था, वह था कि बैडमिंटन खिलाड़ी सौरभ वर्मा मध्य प्रदेश के किस जिले से आपका संबंध रखते हैं? तो राइट आंसर बनता है आपका धार जिले से यह जो है आपका संबंध रखते हैं। तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। धार की बात करें तो राजा भोज की नगरी के नाम से जो है आपको इसको जाना जाता है। और यहाँ पर जो है एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है जो कि आपका विश्व प्रसिद्ध है, जिसका नाम है आपका मांडू। साथ ही मांडू में आपको अशरफी महल, दाई का महल, जहाज महल यह जो है आपको देखने को मिलेंगे। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि खरबूजा महल आपका कहाँ पर स्थित है, तो यह भी आपका धार जिले में स्थित है। जो धार का किला है उसका निर्माण किसने कराया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। साथ ही धार में आपका डायनासोर पार्क भी जो है स्थापित किया जा रहा है, वह भी जो है आपका यहाँ पर बनाया जा रहा है। वहीं पूछा जाए कि जो खरमोर पक्षी के लिए आपका एक अभ्यारण्य जाना जाता है, जिसका नाम है आपका सरदारपुर अभ्यारण्य, वह किस जिले में स्थित है? तो वह भी धार जिले में आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन, आज का क्वेश्चन जिसका जवाब आप सभी को हमें जवाब यहाँ पर कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान आपका कब स्थापित किया गया? चार ऑप्शन है, उन्नीस सौ बावन है, उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ पैंसठ या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपको यहाँ पर हमें कमेंट करके बताना है। साथ ही यह भी बताना है कि जो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है आपका किस जिले में स्थित है। तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आपको यहाँ पर हमें कमेंट करके बताना है। तो यह था हमारा आज का मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। और इस वीडियो की नोटिफिकेशन अगर आप डेली चाहते हैं तो बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके जरूर रखिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.